हेलो डियर स्टूदेंट्स वेलकम बेक ऑन कल्यानी जुमियर्स पिछले वीडियो में बच्चों हम लोगों ने एक्सरसाइज 3.1 के कुछ क्वेस्टन्स किये थे आज इस वीडियो में हम करने जा रहे हैं एक्सरसाइज 3.2 तो बने रहें वीडियो के साथ देखते हैं सबसे फर्स्ट कोशन्स बहुत कम दिये हैं हमें प्रैक्टिस के लिए कुछ क्वेशन एड किये हैं तो इनको आपको ध्यान से क्या करना है बच्चों समझना है देखना है देखे एक्सरसाइज 3.2 में कौश्च कहा है बच्चो 0 4 है तो वो कहां पर लाई करेगा देखते हैं देखिए सब्सक्री कि मैंने यह डाइघ्राम किया है यहां पर ठीक है यह x यह माइनस x यह y और यह माइनस का y तो देखते हैं बच्चों क्या होता है कि यदि हम 0 और 4 को represent करेंगे हम 0 और 4 को represent करेंगे तो वो कहां होगा बच्चों वो होगा 0 मतलब की value of x और y की value कहां पर जानी है हमें बच्चों हमें दे जानी है on y axis only सिर्फ हमें y axis पर ही आगे बढ़ना है यह हमारा point जोगा बच्चों वोगा 0 4 तो यह कहां लाई करेगा on y axis ठीक है बच्चों यह y axis पर लाई करेगा यह बात अपने को ध्यान रखना है इस इसको बहुत अच्छे से समझना है ठीक है देखते हैं question next the points 0-5 lies देखे बच्चों क्या होगा कि यह है x axis यह minus x यह y और यह minus का तो अब देखते हैं कि the points 0-5 0 और minus 5 देखे यह 0 है हमारा और minus 5 मतलब कि y की value तो यह हो गया 1,2,3,4 and 5 ठीक है यह हो गया 0 यह हो गया minus का 5 अब यह भी गया है बच्चों यह भी y axis पर ही लाई कर रहा है ठीक है बच्चों यह भी किसके उपर लाई कर रहा है y axis के उपर लाई कर रहा है देखते हैं बच्चों हम next question the point of intersection of horizontal and vertical lines determined the position of point in partition plan is called what ठीक है बच्चों देखें partition plan में हम बात करते हैं कि horizontal and vertical lines की ठीक है बच्चों यह horizontal और vertical line अगर जहां पर intersect करता है उस point को ओ या फिर क्या कहते हैं origin कहते हैं ठीक है बच्चों हम क्या कहते हैं उसको origin कहते हैं next question देखते हैं बच्चों तो वो है if the coordinates of a point are three zero then it lies in what x axis y axis at origin or between x and y y axis ठीक है बच्चों देखे थ्री पॉआ थ्री और जीरो के लिए थ्री वन टू और यह हो गया थ्री ओन एक्से एक्सिस three zero देखे बच्चों इसमें बच्चों आंसर फ्रस्ट क्या होगा देखे होरिजोंटल लाइन का नाम क्या होता है या तो उसे हम x x एक्सिस कह सकते है x एक्सिस भी कह सकते है या फिर हम उसे कह सकते है एप्सी सा ठीक है बच्चों एप्सी सा भी हम उसको कह सकते हैं और दूसरे को हम कहेंगे y axis या ordinate ordinate ठीक है बच्चों यह हो जाएगा first question का answer देखते हैं बच्चों second question का answer what is the name of each part of the plane formed by these two lines ठीक है इसको मैं कर देता हूँ रब देखो बच्चों यह कोई graph हमने बनाया है तो इन दोनो lines के दोर horizontal और vertical lines के दोरा जो डाई बनते हैं parts कितने बनते हैं यह हमें बताना है बच्चों और उनका क्या-क्या नाम है तो देखते हैं बच्चों इनका नाम जो होगा वो क्या होगा सबसे वेले तो हम कहेंगे first quadrant फिर होगा second quadrant फिर होगा थर्ड नंबर पर third quadrant ठीक बच्चों और fourth number पर आ जाएगा fourth quadrant ठीक बच्चों यह नाम हम क्या करते हैं partition plan पर देते हैं ठीक है write the name of point where these two lines intersect line जहां intersect करती है उसका नाम क्या होता है बच्चों उसका नाम होता है origin क्या होता है origin 00 या फिर उसको OB happen कहे सकते हैं ठीक है बच्चों यह है question number वैसे exercise का यह क्या है बच्चों first question है हमने practice कुछ question की किती इसलिए sequence में कहां पर पहुँच रहा है हमारे पास number 5 पर पहुच रहा है यह graph आपको दे रखा है ठीक है अब हमें क्या करना है कुछ questions की answer बताने है कि देखिए the coordinates of B B के coordinates देखके बताएं कि क्या होगा बच्चों यहां पर यह B है ठीक है इसमें पहले हम लिखेंगे X की value तो वो होगी minus की 5 ठीक है यह 1, 2, 3, 4 और 5 हम आये है on negative side of X axis ठीक है बच्चों तो यहां पर जो है FC सा हो जाएगा minus का 5 coordinate क्या हो जाएगा यहां पर 2 ठीक है minus 5, 2 जो होंगे coordinate होंगे किसके point C के अब हम B के हम देखते हैं C point को बच्चों तो C point आपको यहां पर दिख रहा है देखिए X की positive side हम गए है 5 और Y की negative side हम गए है minus 5 तब जाके हमें मिला है C तो बच्चों क्या लिखेंगे हम यहां पर लिखेंगे 5 और minus 5 ठीक है अब देखते हैं बच्चों the point identified by the coordinates minus 3, minus 5 minus 3 minus 5 से हमें कौन सा point दिख रहा है बच्चों यहां पर हमें लिखना इसका answer E ठीक है फिर बढ़ते हैं the point identified by the coordinates 2 minus 4 2 और minus 4 से कौन सा point दिख रहा है बच्चों हमें दिख रहा है G point G दिख रहा है अब देखते हैं the abscisa of the point D point D का abscisa कितना होगा abscisa मतलब value of x मतलब 6 ठीक है the ordinate of the point H point H का ordinate क्या होगा बच्चों देखिए होगा h का ordinate बता ही है यहां पर y की value कितनी दिख रही है आपको minus का 3 ठीक है diagram अगर थोड़ा आपको नहीं समझा रहा है तो आप book को refer कर सकते है book देख सकते है ठीक है the coordinates of the point L point के coordinates हमें बताने है where is L L point जो है यहां पर रहा 1, 2, 3, 4 और 5 तो इसका ordinate मतलब y की value ही बतानी है हमें वो कितनी है 5 और the coordinates of point M M जो है वो कितना है बच्चों minus 3 ठीक है minus 3 जो है on negative side of x-axis यहां पर exist कर रहा है तो यह हो गई values अब यह जो है question हो गया है खतम यहां पर exercise का ठीक है next जो वीडियो होगा उस वीडियो में हम लोग करेंगे exercise 3.3 solve बने रहिए कल्यानी जूनियर्स के साथ उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आयोगा question आपको समझ में आएंगे आपको कोई डाउट चैप्टर्स रेटेड नहीं रहा होगा अगर डाउट होता भी है तो आपको comment section में डाउट को लिखना है अकल्यानी जूनियर्स को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद जयहिन वंदे मात्रम झाल, को आपको को देखने का इपको समझ अवाद करने का मात्रम